नमस्कार दोस्तों, SHANKAR STUDY POINT YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी लोगों के लिए इतिहास के धमाकेदार प्रश्न को लेके आए हैं जो लेखपाल के जी के भाग सिक्स होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं हम लोग आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन यह है कि किस मुगल शासक ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया था? किस मुगल शासक ने, किस मुगल शासक ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवा था? पहला ऑप्शन है औरंगजेब, दूसरा है अकबर और तीसरा है शाहजहां और चौथा है जहांगीर। बताइए कौन, किस मुगल शासक ने मयूर सिंहासन का निर्माण करवाया था? तो इसमें जो हमारा ऑप्शन सही होता है वो ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड। किसने करवाया था? तो शाहजहां ने करवाया था। ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा थर्ड सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बीरबल के बचपन का नाम क्या था? बीरबल के बचपन का नाम क्या था? क्या बताना है? बीरबल के बचपन का नाम क्या था बताइए। क्या रामदास था, श्यामदास, महेश दास, कोई भी नहीं? बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा। बीरबल के बचपन का नाम बताना है तो बीरबल के बचपन का नाम क्या था? महेश दास था। क्या था? महेश दास था। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाता है? हमारा तीसरा यहाँ पे सही हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यह चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने। अगला क्वेश्चन यह है कि संगीत सम्राट तानसेन का जन्म 1506 ईस्वी में किस स्थान पर हुआ था? आगरा में पहला ऑप्शन, दूसरा ग्वालियर में, तीसरा दिल्ली में और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए जो संगीत के सम्राट थे तानसेन, इनका जन्म 1506 ईस्वी में किस स्थान पर हुआ था बताइए। तो इनका जो हुआ था वह कहाँ पे हुआ था जन्म? ग्वालियर में हुआ था। कौन सा ऑप्शन हमारा यहाँ पे सही होगा? ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे दूसरा क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला हम लोगों का क्वेश्चन आपके सामने, अकबरनामा ग्रंथ, अकबरनामा ग्रंथ की रचना निम्न में से किसने की थी? क्या अबुल फजल ने की थी पहला ऑप्शन, दूसरा फैजी ने की थी, तीसरा महेश दास और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बताइए अकबरनामा ग्रंथ की रचना निम्न में से किसने की थी?
तो किसने की थी? अबुल फजल ने किया था। कौन सा ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाता है? सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने। अगला क्वेश्चन है कि चौसा का युद्ध 27 जून 27 जून पंद्रह ईस्वी में हुमायूं और किसके बीच हुआ था? कौन सा? चौसा का युद्ध जो हुआ था 27 जून पंद्रह ईस्वी में, तो उसमें एक पक्ष कौन सा था? हुमायूं था। तो दूसरा पक्ष कौन सा था बताना है। और पहला ऑप्शन हमारा है शेर खां, दूसरा ऑप्शन है राणा सांगा, तीसरा ऑप्शन है सिकंदर और चौथा है इनमें से कोई नहीं। बताइए, चौसा का जो युद्ध हुआ था 27 जून पंद्रह ईस्वी में, एक पक्ष हमारा हुमायूं का था, तो दूसरा पक्ष किसका था? दूसरा पक्ष हमारा शेर खां का था। कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे फर्स्ट सही हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन किस मुगल सम्राट के दरबार में नवरत्न था? किस मुगल सम्राट के दरबार में नवरत्न था? पहला हमारा ऑप्शन है औरंगजेब, दूसरा है शाहजहां और तीसरा हमारा ऑप्शन है हुमायूं और चौथा है अकबर। तो बताइए जो प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन थे वह किस मुगल सम्राट के दरबार में नवरत्न के रूप में जाने जाते थे? तो बताइए, चारों ऑप्शन आपके सामने है, तो बताइए कौन सा इसमें सही होगा। तो इसमें किसके दरबार में थे? तो यह जो संगीतकार थे यह अकबर के दरबार में थे। किसके दरबार में? तो अकबर के दरबार में थे। हमारा फोर वाला ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? सही हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, मुगल सम्राट अकबर की माता का क्या नाम था? मुगल सम्राट मुगल सम्राट अकबर की माता का क्या नाम था बताना है। मुगल सम्राट अकबर की माता का नाम, तो बताइए। पहला ऑप्शन है हमीदा बानू बेगम, दूसरा है गुलबदन बेगम, तीसरा है घुरबीनिया और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो जो सम्राट अकबर थे, मुगल सम्राट अकबर, मुगल साम्राज्य के, उनके माता जी का क्या नाम था? तो बताइए उनके माता जी का क्या नाम था। चारों ऑप्शन आपके सामने है। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, जितने भी तैयारी करने वाले बच्चे हैं उनके पास अवश्य शेयर करिएगा। वीडियो को आप सभी लोग पूरा देखिएगा, यदि क्वेश्चन पसंद आए तो कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए, तो इसमें जो मुगल सम्राट अकबर की माता का नाम की बात करें तो इसमें पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाता है हमीदा बानू बेगम। कौन सा? हमीदा बानू बेगम हमारा पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाता है। किसके माता जी का नाम था? तो सम्राट, मुगल सम्राट के जो अकबर सम्राट थे या राजा अकबर थे, उनका नाम, उनके माता जी का नाम था हमीदा बानू बेगम। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हम आप लोगों के सामने कि सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में, सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में टीपू सुल्तान, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? किसने? तो टीपू सुल्तान की बात की जा रही है। तो इसने कहाँ अपनी जो सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी की बात कर रहा है, टीपू सुल्तान ने अपनी जो राजधानी कहाँ स्थापित की थी? पहला ऑप्शन है श्रीरंगपट्टनम, अगला है मंगलूर, और तीसरा है मद्रास, चौथा है मंगलूर। बताइए, आप सभी लोगों के सामने चारों ऑप्शन दिख रहे हैं, तो बताइए कौन सा इसमें हमारा सही होगा। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होता है वह कौन सा होगा? श्रीरंगपट्टनम। कौन सा होगा? श्रीरंगपट्टनम। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी को, आप सभी लोगों के सामने। चलिए देखिए, यह अगला क्वेश्चन है। आज के जो प्रश्न है सभी एक से एक धमाकेदार प्रश्न होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कालीबंगा की सभ्यता किस नदी के किनारे फैली थी? जो कालीबंगा की सभ्यता थी, जैसे हड़प्पा सभ्यता है उसी प्रकार से यहाँ पे बात की जा रही कालीबंगा की सभ्यता किस नदी के किनारे फैली थी? तो सरस्वती नदी है हमारा, अगला ऑप्शन है लूनी नदी, और तीसरा ऑप्शन है माही नदी, और अगला जो हमारा ऑप्शन है वह है आहड़ नदी। बताइए कौन सा इसमें सही होगा। चारों ऑप्शन आप सभी लोगों के सामने है। चलिए बताइए, कालीबंगा की अगर बात करें तो कालीबंगा की जो सभ्यता है, यह कालीबंगा कहाँ पे है? तो यह हमारा, इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो कालीबंगा हमारा कहाँ पे है? यह हमारा राजस्थान में है। कहाँ पे है? राजस्थान में है, राजस्थान में है। चलिए, तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि यह कहाँ पर था, तो यह राजस्थान के पास है। और अगर इसकी बात करें तो कालीबंगा की सभ्यता की बात करें तो यह सिंधु घाटी सभ्यता के महत्वपूर्ण अवशेष यहाँ से क्या हुए थे, मिले थे। और कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन, किस जिले के? हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन एवं ऐतिहासिक स्थल है। चलिए इसके बारे में बताइए यहाँ पे कि कौन सी नदी यहाँ पे हमारा सही होगा। तो देखिए इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होगा वह ऑप्शन नंबर सही होता है सरस्वती नदी। कालीबंगा की सभ्यता किस नदी के किनारे फैली थी? तो सरस्वती नदी के किनारे फैली थी। और अगर हम बात करें जो इसमें एक ऑप्शन हमारा है आहाड़ नदी, कौन सी नदी? तो आहाड़ नदी की अगर हम बात करें तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर पहला सही होगा। चलिए आहाड़ नदी की बात करते हैं तो आहाड़ सभ्यता की खोज कब हुई? तो आहाड़ सभ्यता की खोज कब की गई थी? उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। कब की गई थी? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में इसकी खोज की गई थी।
चलिए, इसमें मैं अक्षय कृति व्यास द्वारा तथा सर्वप्रथम लघु स्तर पर उत्खनन भी अक्षय कृति व्यास द्वारा किया गया था। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, आहार नदी के बारे में हमने आपको कुछ जानकारी दी। तो हमारा जो कालीबंगा की सभ्यता किस नदी के किनारे फैली थी, तो हमारा ये किसके नदी के किनारे फैली है, तो सरस्वती नदी के किनारे थी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने देखिए, अगला क्वेश्चन है, कालीबंगा की खुदाई में प्राचीन नगर के कितने स्तर पाए गए हैं? ये क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए नए हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है कि कालीबंगा की खुदाई में, जब खुदाई हुई कालीबंगा में, प्राचीन नगर के कितने स्तर पाए गए थे, प्राचीन स्तर के कितने नगर पाए गए थे बताइए। पांचों आप सभी लोगों के सामने चारों ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है पांच, दूसरा है एक, तीसरा है दो और चौथा है तीन। चलिए बताइए। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होगा वह कौन सा ऑप्शन सही होता है, इसको आप सभी लोगों को बताना है। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन सही होता है वह ऑप्शन नंबर सही होता है तीन। कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो इसमें हमारा ऑप्शन नंबर फोर सही होगा और इसमें लिखा है तीन। तो हमारा ऑप्शन कौन सा सही हो गया, यहाँ पे हमारा फोर ऑप्शन सही हो जाता है। चलिए अगर इसके बारे में हम बात करें तो हमारा जो यहाँ पे बात किया गया है, तो इसके बारे में अगर हम कुछ बात करते हैं आप सभी लोगों से, तो कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले का एक प्राचीन एवं ऐतिहासिक स्थल है। मैंने इसके बारे में बताया। यह सिंधु घाटी के सभ्यता का महत्वपूर्ण अवशेष मिले। कालीबंगा एक छोटा सा क्या था, नगर था और यहाँ पर एक दुर्ग मिला है। प्राचीन देश द्वितीय और सरस्वती नदी नदी घाटी वर्तमान में घाघर नदी का क्षेत्र सैंधव सभ्यता में भी प्राचीन कालीबंगा की सभ्यता पल्लवित और पुष्पित हुई थी। अगर हम इसके बारे में बात करें तो सर्वप्रथम उन्नीस सौ बावन ईस्वी में अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी। किसने किया था? तो अमलानंद घोष ने की थी। ठीक, तो इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण चीजें हमने आपको बताया। और यहाँ पे एक सबसे महत्वपूर्ण जानकारी यह भी मिलती है कि यहाँ विश्व का सर्वप्रथम जोता हुआ खेत मिला था। अगर कभी प्रश्न में आ जाए कि कालाबंगी की खुदाई में, कालीबंगा की खुदाई में सर्वप्रथम कहाँ पे जोता गया था, तो कालीबंगा में ही जोता गया था। और इसका जो प्रमाण मिलता है उनतीस सौ ईसा पूर्व तक यहाँ तक एक विकसित नगर था। चलिए आगे, तो आज आप सभी लोगों के लिए इतने प्रश्न, टेन प्रश्न थे।
तो अगर आप सभी लोगों को यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा दोस्तों में, लाइक करिए, कमेंट्स करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.